दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे metronidazole tablet k baare me कि ये किस ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है इस, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, किस तरीके से ये काम करता है, इसके यूजेस क्या हैं, कितना डोज हमें इसका लेना चाहिए और इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं अगर हम इसका ज़्यादा डोज लेते हैं तो। metronidazole एक एंटीबायोटिक होती है जो कि नाइट्रोनिडाजोल कैटेगरी को बिलोंग करती है और इसे यूज़ किया जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए और प्रोटोजोअल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए। अब बात कर लेते हैं जो metronidazole tablet है वो किस किस ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है। सबसे पहले तो ये मेट्रोजिल 400 के नाम से मार्केट में अवेलेबल है, फ्लैजिल 400 के नाम से मार्केट में अवेलेबल है और मेट्रो के नाम से मार्केट में अवेलेबल है और मेट्रोजिल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। अब बात कर लेते हैं metronidazole के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। जो metronidazole tablet है वो हमारे जो बैक्टीरियल डीएनए है उसके अंदर एंटर करता है और जो फेरोडॉक्सिन ये एक प्रोडक्ट होता है जो कि बैक्टीरियल डीएनए के साथ इंटरेक्ट करता है, उसके अंदर एंटर करके ये नाइट्रो रेडिकल्स फॉर्म करता है, जिसकी वजह से जो डीएनए स्ट्रैंड है बैक्टीरिया का वो ब्रेक डाउन हो जाता है और फर्दर प्रोटीन सिंथेसिस स्टॉप हो जाता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाती है और बैक्टीरिया किल हो जाता है। अब बात कर लेते हैं metronidazole के यूजेस के बारे में। सबसे पहले हम इसे यूज़ करते हैं गैस्ट्राइटिस में। गैस्ट्राइटिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी स्टमक में पेन होता है और स्वेलिंग हो जाती है। दूसरा इसका यूज़ है, हम यूज़ करते हैं एच पाइलोरी इन्फेक्शन में, जिसमें क्या होता है हमारे स्टमक में जलन होती है, एपेटाइटिस लॉस यानी कि भूख कम लगती है, वेट लॉस, वेट भी कम हो जाता है। तीसरा हम इसे यूज़ करते हैं डायरिया यानी कि दस्त में। हम इसे यूज़ कर सकते हैं इंटेस्टाइनल एमेबियासिस में भी, जो कि एंटोमीबा हिस्टोलिटिका जो कि एक पैरासाइट होता है जिसकी वजह से ये कॉज होता है इन्फेक्शन। इसमें भी हमें डायरिया हो जाता है, फीवर और स्टमक पेन ये सब हो जाता है। इसका जो फिफ्थ यूज़ है वो हम इसे एसटीडीज़ में यूज़ कर सकते हैं यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़। अब बात कर लेते हैं metronidazole tablet के डोज़ की कि कितना डोज़ आपको इस टैबलेट का लेना है। सबसे पहले तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही इस टैबलेट का यूज़ करें और अगर आपको किडनी या लीवर जो पेशेंट हैं या आपको किडनी या लीवर की कोई प्रॉब्लम है तो आप इस टैबलेट का यूज़ ना करें। फिर भी जो एक नॉर्मल डोज़ होता है किसी भी इंडिविजुअल के लिए, आप इस टैबलेट को दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं, खाना खाने के बाद सुबह और शाम को। अब बात कर लेते हैं metronidazole tablet के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ये सभी साइड इफ़ेक्ट्स आपको तभी शो होंगे जब आप इसका ओवरडोज लेते हैं, वरना आपको कोई साइड इफ़ेक्ट शो नहीं होगा। साइड इफ़ेक्ट्स आपको वॉमिटिंग हो सकती हैं यानी कि उल्टी हो सकती है, हेडेक यानी कि सिर दर्द हो सकता है, ड्राई माउथ मुंह सूख सकता है, डार्क यूरिन आपका जो यूरिन है वो dark yellow colour, orange colour या डार्क ब्राउन कलर का हो सकता है, एब्डोमिनल पेन यानी कि स्टमक में आपके पेन हो सकता है और नोज़िया, ये सब आपका जो मन है वो ख़राब सा हो सकता है। तो दोस्तों इस video में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।